सो वेल्कम बैक टो फूद ट्रेवल सो आज का डिश है डिलिशियस एड इजी स्पगेटी आलियो ए ओलियो ये देखिए आप आलियो ए ओलियो इटालियन डिश है सो मैं एंजॉई करता हूँ आप सीखने के लिए वीडियो आगे देखो वेल्कम टो फूद ट्रावल गैस आज हम एक बहुत सिंपल बहुत ही डिलिशियस और इजी रेसिपी जो है पनाने जा रहे है इज ऑथेंटिक इटालियन डिश जिसका नाम है स्पगेटी आलियो ए ओलियो इसके फाइफ में इंग्रीडियन्स है जो कि आप यहाँ पे वीडि एक्टी ऑके कभी भी अगर आप आलियो उलियो बनाने जा रहे हो तो एंशूर यह दूरूं वीट का पास्ता और करो ओके दन हमारे पास को डियंडर लीव से चॉप्ट हमारे पास यहाँ पर थोड़ा सा नमक है ऐब दन हमारे पास हमारे पास चिली फ्लेक्स है और चॉप में हम डालेंगे, salt, and इसका नाब आलियो है, ओलियो क्यों है, आलियो मीन्स गार्लिक, ठीक है, लेसो, ओलियो मीन्स ओईल, ओके, एंशुर आप बटर और कोई अदर ओईल उज नहीं कर रहे हो, आप जो है, ओलिव ओईल नहीं यूज कर रहे हो, एक्स्टा वर्जिन, ओल्रे and then the combination of pasta, this pasta, and the coriander leaves, ठीक है, बहुत सिंपल निश्य है, वीडियो आगे देखिए, आगे की process बताता हूँ, आपको कुछ नहीं करना है, इसको बस spiral ऐसे कर देना है, and ये नीजे से पकते जाएगा, और ये जो बाकी आपका pasta उपर है, ये अंदर slide होते जाएगा, ठीक है, और आपको जो normally है, इसको थोड़ा सा stir करते रहना है, okay, so, इसका जो cooking time है, preparation plus cooking, it takes 15 minutes, okay, why, because, 10 minutes हमको ये pasta cook करने में लाएगा, because this is not normal pasta, okay, तो इसको हमें 10 minutes लाएगा, cook करने में, okay, properly, and उसके बासे 5 minutes हमें बस ये लगेगा, हमारा pasta cook करने में, okay, and pasta cook करने is very easy, okay, जो actual dish है, वो बनाना बहुत easy है, एक बार आपका ये pasta ये हाँ से, पानी से निकल गया, post then, बस 5 minutes में आपका जो आलियो है, वो रेडी हो जाएगा, ठीक है, so, ये जब boil हो जाता है, उसके बाद से मैं आपको next step बताता हूँ, ये आप देख रहे है, ये मैंने इसको spiral कर दिया, okay, so, that's how you have to do, ये आपको ब्रेक बिल्कुल नहीं करना है, again, I am saying, कभी भी आप आलियो बना रहे हो, और आपको spaghetti pasta बनाना है, तो ensure कर ये आप दुरूम वीट का, ingredients में आप देखो, if it is a दुरूम वीट, दुरूम वीट का जो पास्ता रहता है, spaghetti pakस्ता, वहीं हमको लेना है, it has a distinct taste, it has a distinct flavor, so by the time हमारा यहाँ पर पास्ता कुक हो रहा है, it would take more 7 minutes, all right, 3 minute हो चुक है, so by the time it cooks, हम बाकी के preparation कर लेते है, बाकी के preparation कहा है, very easy है, and this is the standard procedure guys, okay, यह जो आपका olive oil, extra virgin olive oil, हमे इसको यहाँ पर करना है, okay, it's done, and, इस में हमें, यह जो गार्लिक है, हमें garlic डालना है, so आलियो और ओलियो बनाने का trick ही है, कि कभी भी cold oil में, olive oil में, हमें पहले garlic को mix करना है, और उसके बाद से, इसको low flame पे हमें, 2-3 मिनट बस cook करना है, 2-3 मिनट, why, because, जब आप starting में, इसको mix कर दोगे न, cold oil में, और जब slowly यह पकेगा न, okay, so, जो भी olive oil का smell है, flavor है, and जो भी garlic का flavor है, वो उसमें mix हो जाएगा, okay, क्योंकि हमारे पास कोई sauce कुछ भी नहीं है, पास्ता को हम बस यसी में, टॉस करने वाले, so, oil को जो है, पूरा garlic का जो flavor है, एब्सॉब करना चाहिए, and therefore, cold oil में हम यह डालेंगे, and then, हम इसको slow flame पे cook करेंगे, okay, so, यह तो हमारा ready हो गया, now, let's wait for the pasta to cook, and then, I'll show you the next steps, okay, so, हमारा जो नूडल्स है, जो पास्ता है हमारा, वो यहाँ पे cook हो चुका है, मैंने side में रखा हुआ है, और यह बहुत ही medium flame पे, okay, मैंने यहाँ पे जो olive oil और garlic है, तो यहाँ पे मैं स्वाते कर रहा हूँ, और जैसे यह heat होने लाएगा आपको एक aroma आने लाएगा, all right, so, इसको मैं एक minute करूँगा, एक minute, एक minute, एक minute, तेड़ मिनट, and then, उसके बाद से मैं, coriander दिख रहा है आपको, so, यह coriander का जो stem होता है, ना, वो है, और यह पत्ते है, फ्लेवर का इस stem में होता है, ना कि पत्तो में, okay, so, ensure आलियो ओलियो अगर आप बना रहे होना, तो आप यह यह यूज़ कर रहे हो, all right, so, इसको थोड़ा सौटे करते है, and then, फिर हम, coriander इसमें आड़ करेंगे, garlic को हमें बिल्कुल ही burn नहीं करना है, बिल्कुल ही हमें burn नहीं करना, okay, हल्का-हल्का इसको सौटे करना है, और जैसे इसमें हल्का सा golden brownish color आने लगेगा, okay, यहाँ पर आने लगा है, तुरंथ हम जो हम इसमें, जो coriander पे जो stems थे, और जो उसके हमके से leaves है, वो सब हम यहाँ पर आड़ करेंगे, तो हमारे यह base बना रहे हम अपने पास्ता का, तो हमारे base में तीन ही flavor है, एक तो olive oil का रहे flavor है, एक हमारे पास garlic का flavor है, और थर्ड एंपोर्टन फिमेंगे इस, coriander का flavor, okay, so this is our base, क्योंकि हम अलग से कुछ पास्ता के लिए, sauce हमें नहीं बनाया हुआ है, so almost our base is ready, 10 seconds में फिर हम इसको, पास्ता के साथ mix करेंगे, so let's cook it little bit more, so guys almost done हो गया है, तो इसमें यह salt है, मैंने taste के साथ से इसमें डाल दिया है, and then, यह मैंने mix कर दिया इसको, और जो हमारा base है, वो ready हो गया है, और इसमें जो है, chili flakes समने डाल दिया थोड़ा सा, okay, इसको हमने mix कर दिया, हमारा base जो है, वो ready हो गया है अच्छे से, देखिए, बिल्कुल बर्ल नहीं किया हमाने garlic, अच्छे से बिल्कुल ही बन नहीं किया है, all right, तो यह आपको ध्यान रखना है, and then, हमारा जो यह पास्ता है, before that, यह थोड़ा सा जो पास्ता का पानी है, यह हमने इसमें डाल दिया, why, की, जो गार्लिक है, उसकी को किंग रूप जाए, okay, to arrest the cooking of garlic, हमने थोड़ा से इसमें पानी डाल दिया, and now, in गोस्ता पास्ता, और बस इसको, टॉस करना है, टॉस करना है, आप देख रहे हो, this is अलियो ए ओलियो, आप रेस्टर्न में जाओगे, 700 के नीचे नहीं में लिगा आपको, and again, we don't know what kind of pasta they are using, durum wheat है, नहीं है, what kind of oil they are using, you cannot vouch for it, right, so raw ingredients खरीदे हैं, it costs around 650 rupees, okay, और वो 650 rupees का, raw ingredients आपने खरीदा हुआ है, olive oil खरीदा है, even आपने जो पास्ता खरीदा हुआ है, वो कम से कम आप 5 से 6 बार यूज़ कर सकते हो, literally, मैंने 143 में यूज़ किया है, अपने पास्ता में, जो मैंने वो दूरम वीट का, आपास्ता खरीदा हुआ है, Del Monte का, link मैं डाल दूँगा, link डाल दूँगा, video के नीचे में, you guys can refer it, buy it, okay, and यह जो देखिए हमारा पास्ता है, guys, allio and allio spaghetti, ready हो गया है, ठीक है, तो इसको अंप्लेटिंग करते हैं, okay, so guys, यह देखिए हमारा, spaghetti, allio and allio, ready हो चुका है, so weekend आने वाला है, तीन दिन में, weekend पे आप जाओ, ingredients लाओ, 5 ingredients है, बनाए, enjoy with, orange juice, all right, मिलते हैं, एक नए वीडियो के साथ, आप एक नए वीडियो के साथ,